समाजवादी पार्टी में पिछले पांच दिनों से जारी खामसान आज शान्त हो गया है आसीयम अखिलेश यादव को बड़ी जिम्मेदारी सौपी गई है अखिलेश को राज्य संसदिय बोट का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है अखिलेश पार्टी में टिकट तय करने वाली कमेटी के चेर्मेन बनाये गए हैं यानी साफ है कि अखिलेश यादव जो चाहते थे मुलायम सिंग यादव ने वो अखिलेश को दे दिया है अखिलेश ने टिकट बटवारे का अधिकार मांगा था मैं दूसरी तरफ पार्टी में ये भी साफ हो चुका है कि शिफपाल यादव प्रदेश अध्यक्ष बने रहेंगे आज खुल मुक्य मंतरी अखिलेश यादव ने इसका ऐलान किया इसके साथ ही अखिलेश यादव ने शिफपाल यादव को उनके विभाग लोटा दिये हैं साथ ही कुछ नए विभागो की जिम्मेदारी भी शिफपाल यादव को सौपी गई है हाला कि PWD का जिम्मा अखिलेश ने अपने पास रख लिया है जबकि चिकित्सा और आयुश मंतरालेट चाचा शिफपाल यादव को दिया है इसके जाथी बरखास्त खरनन मंतरी गायतरी प्रजापती को फिर से मंतरी मंडल में शामिल करने का निन्य लिया गया है आज सुभाद चाचा और भतीजे की मुलाकात भी हुई थी ये मुलाकात करीब 10 मिनट तक चली अखिलेश ने इस मुलाकात के बात कहा मैंने कभी भी पॉलिटिक्स को एक गेम नहीं समझा है समाजवादी पार्टी का अध्यक्ष बनाये जाने के लिए मैंने उन्हें बधाई दी है नेता जी का आदेश सर्व मानने है हम सभी को मिलकर काम करने की जरुरत है ताकि विरोधियों को मौका ना मिले वैंजवादी परिवार का जगड़ा लगभख सुलच चुका है लेकिन इस पूरे जगड़े के पीछे का मकसद क्या था क्या ये पहले से स्क्रिप्टिट था या फिर परिस्थितियों की मार थी इस पर बात करते हैं वरिष्ट पत्रकार अमलेंदू उपाध्याजी से के तहट ऐसा हुआ या सोची समझी है अब सवाल ये उठ सकता है कि इसका फाइदा किसे होगा और इसका नुकसान किसे होगा हो सकता है कि आज फाइदा आखलेश यादब को मिलता नज़ा रहा हो या कल जा करके शिपाल सिंह यादब को इसका फाइदा मिले लेकिन कुल मिल BETK नुएति को ईसलिए सभसेदे बाहरी की बात करने वालों को यह इसपर्इश करना पड़ेगा उनका बाहरी पारी है या पार निंदर मौनाइम सिंग यादव की विरासत को ले के हैं दिक्कत बाहरी की नहीं है दिक्कत ये है कि मुलाइम सिंग की जो लारी तेक बिरासा थे उस पर कपजा कौन करेगा तो जगड़ा ये है तो इस दिए किसी बाहरी को दोश देना ये ठीक नहीं है और ये स्वाभाविक परण लेती है ऐसा होना ही था क्योंकि जिस तरीक से पार्के के अंदर चीजें हुई तो उसका ये परणाम आना ही आना था तो ये दो होना ही था पार्टी में जस तरह की परिस्थितिया बन रही थी उसके बाद ये जगड़ा सामने आना लासमी था लेकिन अब मुलाइम सिंग यादफ की सुजबूच से चाचा भतीजे की तकरार सुज़ा ली गई है देखते रिगे टीप लाइम